चलो आज बनाते हैं हम लोग ये सूजी के पोहे, जो बहुत ही सिंपल तरीक़ों के साथ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और साथ ही साथ यहाँ पे मूंगफली और नारियल की चटनी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलो बनाते हैं हम लोग सबसे पहले पोहा। तो उसके लिए मैंने एक पैन में एक टेबल स्पून बटर लिया, आप यहाँ घी भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फिर वन फोर्थ कप यहाँ पे मैंने मूंगफली ऐड किया, छः से सात यहाँ पे मैंने काजू ऐड किया। सब चीज़ को हम लोग अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम रखा है, हल्का सा जब ये रोस्ट हो जाएगा तो बस उतना ही हमें चाहिए। तो ये देखो एकदम बिल्कुल अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुका है। फिर उसी पैन में मैंने एक टेबल स्पून घी ऐड किया। उसके बाद फिर एक कप मैंने यहाँ पे सूजी ऐड किया। कोई भी सूजी आप यहाँ ले सकते हो, बारीक या मोटी। उसके बाद फिर मैं इसे अच्छी तरीके से ना सौटे कर लूँगी। यहाँ पे फ्लेम मैंने बिल्कुल मीडियम रखा है और इसे ज़्यादा नहीं सौटे करना, हल्का एकदम लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए ना, बस उस स्टेज तक इसे सौटे करना, मतलब तीन से चार मिनट तक इसे अच्छी तरीके से सौटे कर लेना। फिर उसी पैन में मैंने एक टेबल स्पून सरसों का तेल ऐड किया। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ प्याज ऐड किया, बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ आलू ऐड किया, एक छोटी चम्मच नमक ऐड किया और इसे अच्छी तरीके से हम लोग मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। और ये देखो जो हमारा आलू और प्याज है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से एकदम फ्राई हो चुका है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ गाजर ऐड किया, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ऐड की और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ हरी बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड की, एक छोटी चम्मच नमक ऐड की, एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर ऐड किया। सब चीज़ को अच्छी तरीके से एकदम फ्राई कर लेंगे। आपके पास जो वेजेस अवेलेबल हो आप वो इसमें ऐड कर सकते हो, या फिर आपको और एक्स्ट्रा कोई वेजेस इसमें ऐड करना वो भी ऐड कर सकते हो। इसे मैंने अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया। फिर उसी पैन में मैंने एक टेबल स्पून घी ऐड किया। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून चना दाल ऐड किया, एक टेबल स्पून यहाँ पे मसूर का दाल ऐड किया। उसके बाद फिर एक टेबल स्पून यहाँ मैंने राई ऐड किया और उसके बाद फिर इस सब चीज़ को हम लोग अच्छी तरीके से दो मिनट के लिए सौटे कर लेंगे। यहाँ पे फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने करी पत्ता ऐड किया है। उसके बाद फिर जो हमने सूजी को सौटे करके रखा था वो इसमें ऐड किया। उसका फ्राई किया हुआ मैंने यहाँ पे वेजेस ऐड किया है और उसके बाद फिर सब चीज़ को पहले हम लोग अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये थोड़ा सा फ्राई और हो जाएगा अच्छी तरीके से। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने पानी ऐड किया, तो यहाँ पे मैंने अढ़ाई कप पानी ऐड किया, मतलब टू पॉइंट फाइव कप यहाँ पे मैंने पानी ऐड किया है। और उसके बाद फिर इसे अच्छी तरीके से थोड़ा सा मिक्स करेंगे सब चीज़ को और इसे कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए ना कुक होने के लिए रख देंगे और हमारा जो पोहा है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो जब तक इधर पोहा रेडी हो रहा है तो हम लोग चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप रोस्टेड पीनट्स लिया है। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने सूखी नारियल ली है। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने मिर्च ऐड किया है, एक छोटी चम्मच नमक ऐड किया है। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने लेमन जूस ऐड किया। उसके बाद फिर वन फोर्थ कप यहाँ पे मैंने इसमें पानी ऐड किया। सब चीज़ को अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे।
ऑन ऑफ़ करते हुए यहाँ पे ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे चटनी की जो कंसिस्टेंसी होगी बहुत स्मूथ होगी। उसके बाद फिर तड़का लगा लेंगे चटनी में। तो उसके लिए मैंने एक टेबल स्पून सरसों का तेल लिया है। फिर मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून चना दाल लिया, दो लाल मिर्च ऐड ली, राई लिया, करी पत्ता ऐड लिया और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने चटनी में तड़का लगा लिया। तो ये देखो जो हमारी जो नारियल और बादाम की चटनी है वो बिल्कुल रेडी है। आप इसे इडली, डोसा, पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो या बना सकते हो। यहाँ पे मैंने पोहे के साथ बनाया, बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। तो जब तक मैंने पोहा को भी चेक किया तो वही बिल्कुल रेडी हो चुका था। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने वन बॉल यहाँ पे मैंने दही ऐड किया। सब चीज़ को अच्छी तरीके से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए और कुक कर लेंगे और इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। ये देखो जो हमारा पोहा है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने रोस्टेड पीनट्स और जो मैंने काजू रोस्ट किया था वो इसमें ऐड किया। एक छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने नमक और ऐड किया। सब चीज़ को बढ़िया तरीके से मैंने मिक्स कर लिया और ये देखो जो हमारा पोहा है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे ब्रेकफास्ट में या इवनिंग टाइम में आप इसे बना सकते हो। उसके बाद फिर इसे चटनी के साथ इंजॉय करो और मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अब जब यहाँ तक आ गए हो तो जल्दी से लाइक करो, शेयर करो, प्लीज़ सब्सक्राइब करो, प्लीज़ शेयर कर दिया करो ना वीडियो।